Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने अभी तक कंप्लीट किया था, उसके बाद के जो टॉपिक थे lipid से स्टार्ट करेंगे कि lipid क्या है। तो lipid जो वर्ड है वो lipid वर्ड का ये एक ग्रीक टर्म वर्ड है जिसको, जिसका मतलब होता है, ये डिराइव फ्रॉम ग्रीक टर्म, ठीक है, और जिसका मतलब होता है लाइपोज। लाइपोज मीनिंग होता है, जिसका मतलब होता है फैट, लाइपोज मीन्स होता है फैट। तो लाइपोज में भी रिगार्डेड एज organic substance, organic substance के रूप में इसको हम लोग कह सकते हैं, या फिर रिलेटिवली इनसॉल्युबल इन वाटर, जो कि ये इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में, soluble in organic solvents, organic सब सॉल्वेंट्स में ये सॉल्युबल होते हैं। और जिस तरह की lipid कहा जाता है कि वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल के ईस्टर को lipid कहा जाता है, तो ये जल में अघुलनशील किंतु क्लोरोफॉर्म, ईथर, बेंजीन और कार-, कार्बन टेट्राक्लोराइड आदि फैट सॉल्वेंट होते हैं, में घुलनशील होते हैं। Lipid में वसा और तेल दोनों आते हैं, ठीक है। तो lipid भी कार्बन हाइड्रोजन के बने हुए कार्बनिक यौगिक हैं। इसमें ऑक्सीजन की मात्रा कार्बन और हाइड्रोजन से बहुत कम होती है। तो ये lipid भी कार्बन और हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बने कार्बनिक यौगिक हो तो होते हैं। इसमें ऑक्सीजन की मात्रा कार्बन और हाइड्रोजन से बहुत कम होती है। ग्लिसरॉल में विस्थापन यानी कि रिप्लेसेबल जो हाइड्रोक्सिल मूलक जो होता है समूह होने के कारण ये अल्कोहल जैसा ही व्यवहार करता है, एवं अल्कोहल भी क्षार के समान इसी कारण व्यवहार करता है। यानी कि जो ग्लिसरॉल है वो रिप्लेसेबल जो हाइड्रोक्सिल मूलक होते हैं उनके समूह होने के कारण यह अल्कोहल जैसा व्यवहार करता है। यानी लगता है हमें कि अल्कोहल है, और अल्कोहल भी किस तरह से व्यवहार करता है, वो अल्कलीज के समान इसी कारण व्यवहार करता है। तो वसीय अम्ल के साथ क्षार की क्रिया कर वसा और जल उत्पन्न करता है। सबसे पहले हम जानेंगे कि वसीय अम्ल क्या है, यानी फैटी एसिड जिसको कहा जाता है वो क्या होता है। तो फैटी एसिड्स आर कार्बोक्सिलिक मूलक होते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं, ऑब्टेन मेनली फ्रॉम द, कहाँ से पाए जाते हैं, कहाँ से मिलते हैं, from the hydrolysis of triglycerides which are uncharged glycerol esters that is neutral fats होते हैं। तो हमें जो फैटी एसिड्स मिले तो फैटी एसिड्स के साथ वसीय अम्ल के साथ ये के साथ क्षार क्रिया कर वसा और जम, जल उत्पन्न करता है। ईस्टर एक कार्बनिक यौगिक है जो, जैसे पूछा जाए कि ईस्टर क्या है, तो ईस्टर एक कार्बनिक यौगिक है जो अल्कोहल और वसीय अम्ल के से प्रतिक्रिया कर, उन दोनों के साथ प्रतिक्रिया कर क्या बनाता है, जल बनाता है, ठीक है। Lipid को हम जैसे कि आगे पढ़ चुके हैं Lipid पढ़ चुके हैं, फिर भी मैंने यहाँ पर एक बार रिमाइंड करा दिया आप लोगों के लिए। Lipid को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है यहाँ पर, लेकिन एक और भाग भी होता है मिसलेनियस, जो इन सबको मिला के होता है, ठीक है। तो जनरली तीन भाग होते हैं, पर एक और भाग है जिसको मिसलेनियस भी कहा जाता है। इनकी रचना और कंपोजिशन के अनुसार lipid तीन प्रकार के होते हैं, सिंपल, कंपाउंड और डिराइव्ड। सिंपल जो होता है, सिंपल lipid क्या हो सकता है, ये वसीय अम्ल जो फैटी एसिड और एवं ग्लिसरॉल या अल्कोहल के ईस्टर हो सकते हैं, यानी तीनों को मिलाएंगे ना, वसीय अम्ल यानी fatty acid plus glycerol plus alcohol के ईस्टर होते हैं। ये दो तरह के वास्तविक अम्ल यानी ट्रू फैट एवं मोम, ट्रू फैट वास्तविक वसा और मोम हो सकते हैं, वैक्सेस जिसको कहा जाता है। वास्तविक वसा, वास्तविक वसा क्या है, वास्तविक वसा किसको कहते हैं, वे वसीय अम्ल जो ग्लिसरॉल के ईस्टर होते हैं, इन दोनों को मिला के जो बनता है ना वो ग्लिसरॉल के ईस्टर होते हैं, जैसे कि पामिटीन और ओलिक एसिड इत्यादि। और मोम क्या होते हैं, ये वसीय अम्ल और अल्कोहल के ईस्टर होते हैं, वसीय अम्ल और अल्कोहल के ईस्टर होते हैं। इन दोनों में डिफरेंस पता चल गया कि वास्तविक वसा और मोम में क्या डिफरेंस है। जैसे कि सीबम, सेरुमेन, ये इस तरह से एग्जाम्पल हो सकता है। तो आपसे जब शॉर्ट क्वेश्चन में ये भी पूछा जाएगा कि वास्तविक वसा यानी कि ट्रू फैट का एग्जाम्पल दीजिए, वैक्स का एग्जाम्पल दीजिए, तो आप ये लिख सकते हैं। उसके बाद आता है कंपाउंड लिपिड्स। कंपाउंड lipid में क्या होता है कि इसमें जो वसा के साथ, फैट के साथ फॉस्फेट मिला हुआ होता है, इसलिए इसको फॉस्फोलिपिड्स कहा जाता है, ठीक है। इसमें फॉस्फेट मिला हुआ रहता है, सल्फेट शुगर होते हैं, प्रोटीन्स आदि संयुक्त रहते हैं। इसको जनरली जैसे डिवाइड करेंगे, जैसे यहाँ पर, यहाँ पर दो भागों में डिवाइड किया गया, उस तरह से यहाँ पर डिवाइड करेंगे फॉस्फोलिपिड्स। फॉस्फोलिपिड्स में क्या होता है कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें फास्फोरस रहता है, लेकिन वसा के साथ फास्फोरस संयुक्त रहता है, जैसे कि लेसेथिन, ठीक है, सेफिलिन, प्लाज्मेजोन, प्लाज्म, प्लाज, प्लाज्मोजोन, कॉलिन, ये सब, ठीक है। उसके बाद आता है ग्लाइकोलिपिड, इसी में आता है, ये कंपाउंड लिपिड्स के ही हैं। ग्लाइकोलिपिड्स में क्या हो सकते हैं, इसमें फैट के साथ कार्बोहाइड्रेट संयुक्त रहता है, ठीक है। तो फैट प्लस कार्बोहाइड्रेट हाइड्रेट, जैसे कि एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं नर्वन, जो मस्तिष्क और तंत्रिका के माइलिन आवरण में पाया जाता है, ठीक है। नर्वन क्या होता है, जो मस्तिष्क और तंत्रिका के माइलिन आवरण में पाया जाता है। उसके बाद है गैंग्लियोलिपिड, तो इसके जैसे तीन पार्ट हुए ना, फास्फोलिपिड, ग्लाइकोलिपिड, गैंग्लियोलिपिड, तो अमीनो शुगर के साथ संयुक्त रहता है। ये जो lipid है वो अमीनो शुगर के साथ संयुक्त रहता है, यानी ये जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि ये किसी न किसी कार्बनिक सब्सटेंस के साथ ये संयुक्त रहेगा, यानी कि जुड़ा। इसका एग्जाम्पल गैंग्लियो lipid का एग्जाम्पल क्या होता है, ये अमीनो शुगर के साथ कंपाउंड रहता है, जुड़ा हुआ रहता है। इसका एग्जाम्पल हम लोग लिख सकते हैं एन एसिटाइल ग्लैक्टोसोमाइन और एन एसिटाइल न्यूरा न्यूरामेनिक एसिड, ठीक है। उसके बाद आता है लाइपो लिपोप्रोटीन या लाइपोप्रोटीन कह सकते हैं। तो lipid के साथ प्रोटीन संयुक्त रहता है। नाम के साथ ही आप लोगों को सब कुछ मिलता जाएगा। नाम में क्या है, नाम के साथ उस वो क्या है उसका कंपोजिशन ये भी मिलता जाएगा। जैसे कि मस्तिष्क प्लाज्मा आदि में प्रोटीन के साथ ये जुड़ा हुआ रहता है। सल्फोलिपिड क्या हो सकता है, ये सल्फेट के समूह के साथ lipid जुड़ा हुआ रहता है, जैसे कि सेरिब्रोसाइड, जिसे सेरिब्रोसाइड में पाया जाता है। तो इसका ये दे भी दिया लोकेशन कि ये कहाँ पे ये lipid पाया जाता है, ठीक है। अब डिराइव्ड lipid में आते हैं दो, इन दोनों को ही वन और टू को मिला के जो lipid बना वो व्युत्पन्न जिसको कहा जाता है वो डिराइव्ड lipid है। इस यह सरल एवं यौगिक lipid के जल विघटन से उत्पन्न होता है। जैसे उदाहरण में रेटिनॉल, विटामिन ए, टोकोफेरॉल ये और विटामिन ई, नेफ्थाक्विनोन, विटामिन के, ये सब दोनों के जल विघटन से उत्पन्न होता है। उसके बाद आते हैं एस्ट्रॉयड और एस्टेरॉल क्या होता है। ये वास्तविक ट्रू फैट नहीं होते हैं। आपसे अभी ऊपर कहा ना, अभी यहाँ पर ट्रू फैट के बारे में बताया हमने, तो ये ट्रू फैट नहीं होते हैं बल्कि वसा जैसा यौगिक होते हैं। ये एक फैट जैसा ही यौगिक कंपाउंड होते हैं, जैसे अर्गेस्ट्रॉल हुआ, कोलेस्ट्रॉल हुआ, कैल्सीफेरॉल हुआ, vitamin D, adrenal cortex steroid हुआ, एंड्रोजन जैसे पुरुष हार्मोन में, और ओएस्ट्रोजन जो स्त्री या हार्मोन में होता है। तो ये एक प्रकार के ट्रू फैट नहीं होते लेकिन फैट होते हैं, ठीक है। Lipid के सोर्सेस क्या हो सकते हैं? Lipid के सोर्स है सरसों तेल, मूंगफली तेल, नारियल तेल, सूरजमुखी तेल, राइस ब्रान तेल, ये सब ऑयल के साथ ही lipid जुड़ा हुआ है, ठीक है। Lipid का मतलब ही होता है ऑयल के साथ फैट, फैट प्लस ऑयल, ठीक है। दूध, घी, मक्खन, पनीर, मावा, मांस, मछली, कॉड लिवर ऑयल, ये सब में lipid हमें प्रचुर मात्रा में मिलेगा। Lipid का हमारे शरीर के ऊपर क्या रोल्स होते हैं? तो पादप जंतु एवं तंत्रिका कोशिका पादप जंतु एवं तंत्रिका कोशिकाओं के झिल्ली का निर्माण करता है, फॉस्फोलिपिड से ही होता है। यह त्वचा की निचली सतह, निचली परत का निर्माण करता है, ठीक है। यह आवश्यक के आवश्यकता के समय कार्बोहाइड्रेट की तुलना में दुगनी एनर्जी प्रदान करता है। जैसे हम व्रत वगैरह करते हैं ना, फास्टिंग रखते हैं ना, तो हमें किसकी वजह से होता है, हमें जो एनर्जी की प्राप्ति होती है वो इन्हीं लिपिड्स की वजह से ही हमारे शरीर में एनर्जी मिलती है। तो एक ग्राम lipid के पूर्ण ऑक्सीकरण करेंगे तो 9.3 कैलोरी किलो कैलोरी ऊर्जा हमें मिलेगी।
यानी उसकी उतनी ऊर्जा की प्राप्ति होगी। अतिरिक्त कार्बो, कार्बोहाइड्रेट वसा में रूपांतरित होकर मनुष्य में एडिपोज और ग्लूबस के रूप में ग्लो, ग्लोबियोस के रूप में ये जमा हो रहता है। Lipid की मोटी जो परतें होती है, नाजुक अंगों की सुरक्षा करती है और वसा में घुलनशील यानी कि जो फैट में घुलनशील vitamin होते हैं, ये कहाँ अवशोषित होते हैं? इसी lipid के ही वजह से फैट में ही घुलनशील होते हैं। ए, डी, ई और के इसमें धुलकर अवशोषित हो जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमने आज इतना कंप्लीट किया। ठीक है, और ये न्यूक्लिक एसिड है। न्यूक्लियस, न्यूक्लिक एसिड के बारे में पहले भी मैं बता चुकी हूँ कि न्यूक्लिक एसिड के का जो प्लेसमेंट वो केंद्रक के भीतर होता है और इसकी इकाई न्यूक्लियोटाइड है। जो न्यूक्लियोटाइड का जो वीडियो अपलोड हो चुका है आप देख सकते हैं। न्यूक्लिक अम्ल के पॉलीमर्स और जल विघटन हाइड्रोलाइसिस के फलस्वरूप हमें क्या मिलता है? न्यूक्लियोटाइड विघटित होता, हो जाता है। न्यूक्लिक अम्ल एक लंबी चेन वाला अणु होता है जिसमें छोटी छोटी इकाइयों के एक सिरे के साथ दूसरे सिरे के कड़ी जुड़ा हुआ रहता है। लॉन्ग चेन को पॉलीन्यूक्लियोटाइड कहा जाता है। ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल में डीएनए और आरएनए दो प्रकार के होते हैं। डीएनए क्या होता है? ये जेनेटिक मटेरियल होता है। आरएनए जननिक पदार्थों के भाव को व्यक्त करने में, भाव व्यक्त करने में सहायक पदार्थ होता है। डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्रक, क्लोरोप्लास्ट एवं अन्य कोशिका द्रव अंगक यानी जो ऑर्गेनालिज होते हैं उसमें पाया जाता है। डीएनए कहाँ कहाँ पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस में, क्लोरोप्लास्ट में एवं ऑर्गेनालिज में। कुछ ऐसे ऑर्गेनालिज हैं, कोशिका अंग द्रवक, कोशिका द्रव अंगक उसमें पाया जाता है। आरएनए कहाँ पाया जाता है? ये आरएनए कोशिका द्रव, माइटोकॉन्ड्रिया, कोलो क्लोरोप्लास्ट और केंद्रिका में पाया जाता है, यानी कि न्यूक्लियस में पाया जाता है। न्यूक्लिक अम्ल का क्या हो सकता है हमारे शरीर, ये क्या इसका प्रभाव क्या है, इसकी क्या भूमिका है? तो ये जो पेंटोज शुगर मैंने बताया ना अभी कुछ जो न्यूक्लियोटाइड वीडियो में आप देखेंगे, पेंटोज शुगर के साथ एडेनिन के संयोग कर न्यूक्लियोटाइड बनाता है। ठीक है, और जो एक, दो या तीन फॉस्फेट समूह के साथ जुड़कर ये एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट या एडिनोसिन डाइफॉस्फेट या एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट उत्पन्न करता है। ठीक है, डीएनए जनिक पदार्थ यानी कि जेनेटिक मटेरियल का कार्य करता है। डीएनए प्रोटीन संश्लेषण तथा आरएनए संश्लेषण में भाग लेता है। डीएनए अनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाता है। हम यदि किसी का कुछ निकालना चाहेंगे उनके पेरेंटल के बारे में, तो आप देखेंगे कि आपके डीएनए टेस्ट से सब कुछ पता चल जाएगा कि हाँ ये जो हेरिडिटरी है, यानी कि जो आपके जो पूर्वज जो पेरेंटल जो होंगे, वो जो गुण होगा वो सब आपके डीएनए टेस्ट से पता चल जाता है। एमआरएनए कोशिका द्रव में जाकर ट्रांसलेशन विधि द्वारा पॉलीपेप्टाइड संश्लेषित करता है। और R N A R R N A क्या होता है? न्यूक्लियोलर संगठन बनाता है तथा प्रोटीन संश्लेषण में एमआरएनए को राइबोसोम से संयुक्त रखता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ पर vitamins के बारे में। ठीक है, तो vitamins क्या है उसके बाद हम लोग जानेंगे कि vitamins क्या होता है, जिसको vitamins भी कहा जाता है। जिस तरह की हम vitamins को बहुत अधिक मात्रा में नहीं लेते हैं भोजन की तरह, जिस तरह कार्बोहाइड्रेट को हम अधिक मात्रा में लेते हैं, प्रोटीन्स को लेते हैं, इतने इतने ग्राम में लेते हैं, पर vitamins का बहुत ही कम वैल्यू ही हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा लाभ देता है। यानी कि vitamins का हमारे शरीर पे बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है। ये छोटे छोटे चीज़ है ना जो हमारे, जिससे हमारा बॉडी बनता है, प्रिपेयर होता है और उससे उसकी रक्षा होती है। जो आसपास में अभी आपने सुना भी होगा कि जब कोविड चल रहा था तो कितने vitamins के बारे में चर्चा हो रही थी कि ये vitamins खाइए, ये खाइए, वो खाइए, जिससे कि आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता आए। तो vitamins का काम क्या है कि शरीर को रोगों से सुरक्षा करना, स्वास्थ्य, उसकी स्वास्थ्य की रक्षा करना। ठीक है, तो भोजन में अल्प मात्रा में ही ये विशेष प्रकार के खनिज लवण जो होते हैं, मिनरल्स होते हैं, vitamins होते हैं, उनका रहना बहुत ज़रूरी है। इसलिए हमें खासकर ध्यान रख के खाना चाहिए। आजकल बहुत ज़्यादा सुना जा रहा है ना, एड में भी देखते होंगे आप लोग, विटामिन सी का सीरम है, ये है, वो बहुत कुछ है। ज़्यादा जब से, जब से ये सब कोविड और ये सब आने लगा तब से तो और ज़्यादा vitamins की चर्चा होने लगी है। पहले तो हम उतना नाम भी नहीं जानते थे, सिर्फ बुक्स वगैरह हम पढ़ेंगे और उसके बाद से हम हो गया, लेकिन अभी तो बहुत ज़्यादा सुनने में आ रहा है। तो vitamins क्या है? vitamins का शब्द का जो नामकरण किए थे सर कैसिमिर फंक ने किया था 1911 में। और vitamins क्या होता है? वह कार्बनिक पदार्थ, ये कार्बनिक पदार्थ है, एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस जिनकी, जिसकी अल्प मात्रा यानी कि बहुत ही कम मात्रा में हो, वो जीवधारियों के चयापचय क्रियाओं का यानी मेटाबॉलिज्म क्रियाओं का नियंत्रण एवं नियमन करता है। ठीक है, नियंत्रण करता है और उसको शरीर को नियम से चलाता है, शरीर की वृद्धि, विकास और रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी उसके इम्यून सिस्टम को बरकरार रखता है, उसे vitamins कहा जाता है। वह कार्बनिक पदार्थ जिसकी अल्प मात्रा जीवधारियों के मेटाबॉलिज्म क्रियाओं का नियंत्रण एवं नियमन करता है, शरीर की वृद्धि, विकास एवं रोग, रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए आवश्यक है, उसे विटामिन कहा जाता है। ठीक है, जो पहले कहा जाता था कि इससे जैसे हम लोग खाना खाते हैं ना तो उसे सुरक्ष प्रोटेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ फूड कहा जाता है, यानी कि जिससे विटामिन्स और खनिज से हमें ऊर्जा नहीं मिलती है, हमें एनर्जी की प्राप्ति नहीं होती है, लेकिन इससे हमें क्या मिलता है, हमें शरीर की रक्षा होती है हमारे शरीर की, इसलिए इसको प्रोटेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ फूड कहा जाता है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं lipid से हमें क्या मिलता है, ऊर्जा मिलता है, हमें काम करने की ताकत मिलती है, शक्ति मिलती है, इसलिए इसको हम लोग कैलोरीजेनिक और प्रॉक्सीमेट प्रिंसिपल ऑफ फूड कहा जाता है। तो इस तरह से vitamins घुलनशीलता यानी सॉल्युबिलिटी के आधार पर vitamins को दो भागों में डिवाइड किया गया। फर्स्ट था वसा में घुलनशील और दूसरा था जल में घुलनशील। वसा में यानी जो फैट में सॉल्युबल हो जाए वो vitamins थे vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। जो जल में घुलनशील थे वो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी थे, ठीक है, और सी है कह सकते हैं। तो जो पहले वसा में घुलनशील विटामिन है उनको देखते हैं। विटामिन ए क्या होता है, विटामिन ए और जिसको रेटिनॉल भी कहा जाता है, इसका सोर्सेस क्या हो सकता है, हम जितनी भी हरी सब्जियां खाते हैं ना, गाजर, पका पपीता, आम, पालक, टमाटर, हरी मटर, पत्ता गोभी इत्यादि में विटामिन ए बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। और जैसे एनिमल से हमें मिलता है तो एनिमल्स का सोर्स क्या हो सकता है, दूध है, मछली है, मक्खन, अंडा, कॉड लिवर ऑयल। यानी कॉड लिवर ऑयल क्या होता है, जो एनिमल्स होते हैं उनके लीवर से ऑयल बनाया जाता है तो उसको कॉड लिवर ऑयल कहा जाता है। इनसे सोर्सेस हमें विटामिन ए की प्राप्ति होती है। इसका कार्य क्या होता है, ये हड्डियों एवं दांतों के विकास में रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है। तो ये हड्डियों और दांतों के विकास में काम करता है और साथ ही साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी में भी बरकरार रखता है, उसकी वृद्धि करता है। आंखों में रॉड्स की संख्या में वृद्धि करता है और रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस को दूर करता है। इसकी कमी से क्या हो सकता है, इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो सकती है, यानी विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है जिसको नाइट ब्लाइंडनेस भी कहा जाता है। और, और इससे आंखों में आंखें सूखी रहती हैं, आंखों की ज्योति कम हो जाती है। तो इसलिए आप जब भी भोजन करें तो ध्यान में रख के करें कि आप जो खा रहे हैं आपके शरीर को उससे प्रचुर मात्रा में vitamins मिले, ऊपर से ना लेना पड़े। जो हम खाएंगे बस उसको ध्यान में रख के खाएंगे तो क्या होगा कि हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम अपने आप बरकरार रहेगा। ये तो शरीर का अपना एक कि वो सब कुछ लेने के लिए है और आपको फिर प्रदान करने के लिए भी है। तो जितना अच्छा खाएं उतना ही अच्छा हमें vitamins भी मिल सकता है। विटामिन डी और जिसको कैल्सीफेरॉल भी कहा जाता है। इस तरह से शॉर्ट क्वेश्चन वगैरह में आ सकते हैं कि विटामिन डी को क्या कहा जाता है, तो आप कैल्सीफेरॉल किस vitamin का नाम है तो आप इसको लिख सकते हैं। इसके सोर्सेस क्या हो सकते हैं, प्लांट सोर्स में है इसका फल, वनस्पति तेल, हरी सब्जियां, ये सब।
फल, वनस्पति तेल और हरी सब्जियों में विटामिन डी पाया जाता है। और एनिमल्स में क्या हो सकता है? दूध, मक्खन, मलाई, घी, अंडा, कॉड एवं हैलिबट, हैलिबट लीवर ऑयल होता है। इन सब में आ, विटामिन डी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और इसका कार्य क्या होता है, ये हमारे शरीर के पे, के ऊपर क्या प्रभाव करता है, इसका काम क्या करता है, इससे यह सुखंडी रोग जो जिसको रिकेट कहा जाता है उससे प्रतिरोध करता है। यह कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण में सहायता करता है। यानी कौन सा विटामिन है जो कैल्शियम और फास्फोरस को एब्जॉर्ब कर सकता है, तो विटामिन डी है। ठीक है, तो जब पढ़ते जाएंगे तो उसको ध्यान में रख के पढ़ते जाएंगे, ठीक है, कि क्या है क्या नहीं है, ये सब चीज़ों को नोट करना है। ठीक है, और उसके बाद है कि यह अस्थियों के निर्माण एवं वृद्धि में सहायक होता है। ठीक है, और एर्गोस्टेरॉल नामक यौगिक त्वचा में उपस्थित रहता है। यह सूर्य की पराबैंगनी किरणें जो अल्ट्रावायलेट रेज होते हैं ना, उनकी सहायता से ये विटामिन डी, डी को तैयार करता है। अब ऐसा नहीं कि हम जो अल्ट्रावायलेट रेज है उसको हम दोपहर में ले सकते हैं, कभी भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं है। जब वो हानिकारक पराबैंगनी किरणें होंगी यानी अल्ट्रावायलेट रेज होंगी, तो हम इसको कब लें? हम इसको सुबह सुबह लें, ताकि हमारे शरीर में जो छः से आठ का जो मीडियम होता है ना, उससे हमारे शरीर में जो हमारे त्वचा के में होता है यौगिक जो है एर्गोस्टेरॉल, उसको क्या होता है कि वो पराबैंगनी किरणों के संपर्क में आते ही वो विटामिन डी को तैयार करता है। ठीक है, तो उस समय लेना पड़ेगा, नहीं तो बाद में लेंगे तो वो ज़्यादा इफेक्ट करता है, यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज का हमारे ऊपर गलत प्रभाव पड़ता है। इससे डिफिशियंसी क्या हो सकती है, इसके सिम्टम्स क्या हो सकते हैं, इसकी कमी से कौन सी बीमारी हो सकती है? तो इसकी कमी से रिकेट यानी इसको सुखंडी रोग कहा जाता है। इस विटामिन की कमी से बच्चों में सुखंडी रोग हो जाता है। इसमें हड्डियाँ कम विकसित हो जाती है, लचीली एवं टेढ़ी हो जाती है, टेढ़े टेढ़े पैर हो जाते हैं। ठीक है, और ऑस्टियोमैलेशिया इस विटामिन की, की कमी से वृद्धि रुक जाती है और जो प्रौढ़ प्रौढ़ व्यक्ति होते हैं उनकी अस्थियाँ कोमल होके मुड़ जाती है। इसलिए हमें विटामिन डी का अच्छे से सेवन करना है। उसके बाद आता है विटामिन ई, जिसको टोकोफेरॉल भी कहा जाता है। तो शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ सकता है आपसे कि टोकोफेरॉल किसको कहा जाता है, किस विटामिन का नाम है, तो आप लिखेंगे विटामिन ई। इसके सोर्सेस क्या है? इसका प्लांट सोर्स है सोयाबीन, सलाद की पत्तियां, साग सब्जी, लेग्यूमिनस जो पौधे होते हैं ना, जितने दालीय पौधे होते हैं, अंकुरित चना, हरी मटर एवं अन्य वनस्पति तेल। इनसे हमें प्लांट से इस तरह से हमें विटामिन ई मिल सकता है। और एनिमल सोर्स क्या हो सकता है? अंडा, मछली, मांस, दूध।
ये सब में विटामिन ई पाया जाता है। इसका कार्य क्या है हमारे शरीर के ऊपर? इसकी कमी से नर नारियों में एस्टेरिलिटी होती है, जिसको बंध्यात्व कहते हैं, वो होती है। इसकी वजह से जो सेक्सुअल ऑर्गन होते हैं उनकी कार्य क्षमता, जनन अंगों की कार्य क्षमता बढ़ती है एवं भ्रूणीय एपिथेलियम होता है, जर-, जर्मिनल एपिथेलियम की वृद्धि और विकास होता है। मांसपेशी और परिवहन के कार्य का नियंत्रण करता है और ये हमारे शरीर पे इतने काम करते हैं। यदि ये विटामिन ई ना हमारे शरीर को मिले तो क्या होता है कि इससे बंध्यता हो सकती है, ठीक है। और ये हमारे जनन अंगों की कार्य क्षमता को बढ़ाता है और जर्मिनल एपिथेलियम जो होता है उसकी वृद्धि में और विकास करता है। और इसकी कमी से क्या हो सकता है? इसकी कमी से एस्टेरिलिटी, इस विटामिन की कमी से, इसको एस्टेरिलिटी कहा जाता है, इस विटामिन की कमी से नर नारियों में एस्टेरिलिटी हो जाती है, यानी कि बंध्यता हो जाती है, यानी वो आ, बच्चे नहीं, अपने समान बच्चे उत्पन्न नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इस विटामिन की कमी से पेशीय क्षीणता और परिवहन तंत्रों में गड़बड़ी हो जाती है। जो हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम है ना, उसमें इस विटामिन की कमी से उसमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो जाता है और पेशीय क्षीणता भी हो सकती है। उसके बाद आता है विटामिन के। तो विटामिन के को कहा जाता है, विटामिन के को कहा जाता है फाइलोक्विनोन, क्यूनोन। और इसका सोर्स क्या हो सकता है? प्लांट सोर्स होता है पालक, पत्ता गोभी, टमाटर, सोयाबीन और अल्फा अल्फा की हरी पत्तियाँ। अल्फा अल्फा कोई है, सब्जी है, उसकी हरी पत्तियों को आप खाएंगे तो उससे विटामिन के की हमें प्राप्ति होगी। एनिमल सोर्स क्या हो सकते हैं? मछली, मांस, लीवर और सूर्य के प्रकाश में सूखी हुई मछलियाँ, ये तो बहुत ज़्यादा उपलब्ध है। जो सूखी मछलियाँ होती हैं ना, वो तो बंगाल में बहुत अच्छे से मिलती हैं और बहुत पसंद करते हैं सभी लोग। इसका कार्य क्या है हमारे शरीर के ऊपर? ये रक्त में प्रोथ्रोम्बिन नामक प्रोटीन बनाता है, ठीक है। तो जब शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे तो उसमें आपसे पूछा जाएगा कि किस विटामिन प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण करता है, प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण कौन सा विटामिन करता है, तो विटामिन के करता है। ये रक्त के जमने में सहायता करता है, कहीं कट जाए और कोई भी हो ऑपरेट किया जा रहा है तो वहाँ पर हमें ये खास ध्यान रखना पड़ता है कि उस ब्लड में प्रोथ्रोम्बिन नामक जो प्रोटीन है कि नहीं है, नहीं तो ये जिससे रक्त नहीं जम पाएगा। छोटे-छोटे जो हमारे कट्टे हैं ना और ब्लड नहीं जमता है तो ब्लड काफ़ी तेज़ी से बह जाएगा, तो ये रक्त के जमने में बहुत सहायता करता है। इसकी डिफिशियंसी क्या हो सकती है, इसकी कमी से क्या हो सकता है? इसकी कमी से रक्त संस्रावण यानी ब्लीडिंग की अधिक संभावना रहती है। इस विटामिन की कमी से स्पॉन्टेनियस हेमोरेज की क्रिया होती है, जिसकी वजह से रक्त के प्लाज्मा में प्रोथ्रोम्बिन की कमी हो जाती है, ठीक है।
1897 में एक डच साइंटिस्ट जो थे डॉक्टर इजकमैन इजकमैन हाँ ने बताया कि जो लोग पॉलिश किया हुआ चावल खाते हैं उन्हें बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है। तो बेरी बेरी रोग, बेरी बेरी नामक रोग किसकी कमी से होता है? जो लोग पॉलिश किया हुआ चावल खाते हैं उनके कारण उस वजह से बेरी बेरी रोग हो जाता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग प्रोविटामिन क्या होता है। तो वे कार्बनिक यानी वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस जिससे कि प्राणियों प्राणियों के शरीर में विटामिन का सिंथेसिस होता है, संश्लेषित होता है, उसे प्रोविटामिन कहा जाता है। जैसे कि कैरोटीन से विटामिन ए का संश्लेषण होता है, अर्गोस्टेरॉल से विटामिन डी का होता है और सेवन डी हाइड्रो कोलेस्ट्रॉल से विटामिन डी का संश्लेषण होता है, ठीक है। ये आ सकता है कि प्रोविटामिन किसको कहा जाता है, तो आप लिख सकते लिखेंगे कि वो कार्बन कार्बनिक पदार्थ यानी ऑर्गेनिक सब्सटेंस जिससे कि प्राणियों में विटामिन्स के, प्राणियों के शरीर में विटामिन्स का संश्लेषण होता है, सिंथेसिस होता है, उसे हम लोग प्रोविटामिन कहा जाता है, ठीक है। अब उसके बाद आता है स्यूडो विटामिन क्या कहा जाता है। स्यूडो विटामिन किसको कहते हैं? वह कार्बनिक यौगिक जो विटामिन के समान तो दिखता है किंतु विटामिन का कार्य नहीं करता है, उनका काम विटामिन का नहीं होता है, वो दिखते हैं ऐसे पर काम नहीं करते हैं। जैसे कि methyl cobal cobalamin vitamin B twelve का स्यूडो विटामिन है, ठीक है। एंटी विटामिन क्या है? वे कार्बनिक पदार्थ जो विटामिन की क्रियाशीलता को नष्ट करता है, यानी वो जितना काम करता है, जिसका जितना हमारे बॉडी पे इफेक्ट दिखाता है, उसकी क्रियाशीलता को ये नष्ट करता है, तो उसे हम लोग एंटी विटामिन कहा जाता है। जैसे कि कॉफ़ी कम हुआ, विटामिन बी वन का एंटी विटामिन है। अमीनो प्रोटीन हुआ, अमीनो प्रोटीन जो फॉलिक एसिड की क्रियाशीलता को नष्ट करता है, ठीक है। तो इस तरह से आज हम लोग lipid और vitamins तक रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से मिलेंगे मिनरल्स के साथ और उसके बाद के जो टॉपिक हैं उसको हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे। बाकी है कि ये छोटे-छोटे टॉपिक हैं पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको जानना ज़रूरी है, इसलिए थोड़ा सा डिटेल्स में जाना पड़ता है। बाकी आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, और ना कुछ समझ में आए तो टेंशन लेने की बात नहीं है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। Thank you, keep watching, bye bye.